तो नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? स्वागत है आप सभी का हमारे और एक नए वीडियो में। तो दोस्तों अभी मार्केट हो चुका है ओपन, हमने अपना जो है सिस्टम यहाँ पर ऑन कर लिया है और मैं आज आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि एक LOT से हम कैसे यहाँ पर TRADING कर सकते हैं, एक LOT में हमारा PROFIT कितना होना चाहिए, हमारा स्टॉप LOSS कितना होना चाहिए, सारा मैं आपको यहाँ पर डिटेल में बताने वाला हूँ। और खुद यहाँ पर मैं ट्रेड लेके आपको बताने वाला हूँ कि कैसे एक LOT में यहाँ पर ट्रेड करते हैं। काफ़ी लोगों के यहाँ पर जो है कैपिटल का यहाँ पर प्रॉब्लम होता है, वो हमेशा पूछते रहते हैं कि सर एक LOT में कैसे ट्रेड करें, कैसे हमको बताओ, कुछ स्ट्रैटेजी दो। तो यहाँ पर मैं आपको आज बताने वाला हूँ, आज आप इस वीडियो को जो है पूरा एंड तक देखना। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, निफ्टी का यहाँ पर एक चार्ट ओपन करके रखा है मैंने और यहाँ पर एक अच्छा खासा हैमर का यहाँ पर जो है फॉर्मेशन हुआ है। इस लेवल का कर का कल का जो है मतलब पिछले प्रीवियस डे का हाई का सपोर्ट लेते हुए मार्केट ने यहाँ पर जो है आगे की यहाँ पर मूवमेंट दी है। अभी क्या हुआ है, मार्केट थोड़ा रिट्रेस लेकर इस लेवल पर कुछ यहाँ पर सपोर्ट लेके मार्केट एक बार फिर से जो ऊपर साइड की यहाँ पर मूवमेंट कर रहा है। हम अभी क्या करेंगे, ये जो आज का हाई है इसका ब्रेक होने का यहाँ पर वेट करेंगे। अगर ये यहाँ पर ब्रेक होता है तो हमें पता चलता है कि यहाँ पर जो है बुलिश मोमेंटम यहाँ पर कंटिन्यू होने वाला होने वाला है। अगर नहीं तो मार्केट यहाँ तक तो ज़रूर आएगा, अपने सपोर्ट लेवल तक तो ज़रूर आएगा और यहाँ पर कुछ यहाँ पर आएगा तो हम यहाँ पर कुछ अपनी क्वांटिटी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ। तो अभी तक हमारे लेवल आए नहीं है, हम सिर्फ अभी देख के वेट करके मार्केट में एंट्री लेने वाले हैं। आप ऑप्शन बायर हो, आपको हड़बड़े में कोई यहाँ पर काम नहीं करना, पेशेंस के साथ आपको बैठना है। आपका जब लेवल आएगा तभी आपको मार्केट में यहाँ पर ट्रेड करना है। कुछ यहाँ पर आप जब कुछ आप हड़बड़े में यहाँ पर ट्रेड लेते हो तो कुछ यहाँ पर गलती होती है। यहाँ पर हमारा लेवल से यहाँ पर ब्रेक होने ही वाला था, लेकिन हमने वेट किया। मैं आपको दिखाता हूँ क्या हुआ मार्केट में। मैंने आपको कहा था कि ये लेवल ब्रेक होने के बाद, दिन का हाई ब्रेक होने के बाद हम यहाँ पर एंट्री लेंगे और उसके बाद एक बुलिश कैंडल यहाँ पर बनी। काफ़ी लोगों ने इस बुलिश कैंडल पर यहाँ पर एंट्री ली होगी। बाद में क्या हुआ, एक रिट्रेसमेंट मार्केट में आया और अच्छे खासे लोगों को यहाँ पर आउट कर दिया इस कैंडल ने। फिर से मार्केट जो है ऊपर जाने की यहाँ पर कोशिश कर रहा है। जब तक हमारा डे हाई का यहाँ पर एक ब्रेकआउट हमें नहीं मिलता तब तक हम मार्केट में एंट्री नहीं कर सकते। जब मार्केट यहाँ पर अपने सपोर्ट लेवल तक आएगा तब यहाँ पर हम अच्छे खासी एंट्री कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए अच्छी खासी हैमर हैमर बनी हुई है, लॉन्ग विक है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर बायर्स जो है अच्छी खासी मात्रा में यहाँ पर एक्टिवेट है। ये देखिए ये पूरा जो एरिया है नीचे का, ये पूरा बायर्स का एरिया है। यहाँ पर मार्केट को आने ही नहीं दे रहे, यहाँ से मार्केट को रिवर्स करके ऊपर लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे लगता है डे हाई का यहाँ पर ब्रेकआउट हो सकता है। अगर डे हाई का यहाँ पर ब्रेकआउट होगा तो हम यहाँ पर एंटर लेंगे। देखते हैं क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ। मार्केट में यहाँ पर एक ब्रेकआउट हुआ है। मैंने आपको कहा था कि डे हाई का ब्रेकआउट यहाँ पर हो सकता है और यहाँ पर डे हाई का यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। अभी कैंडल क्लोज होने का हम यहाँ पर वेट करते हैं। हड़बड़े में यहाँ पर एंटर लेते, कैंडल को हम क्लोज होने देते। प्रॉपर कैंडल अगर क्लोज होती है तभी जो है मार्केट में हम यहाँ पर एंट्री करेंगे। अभी कैंडल को क्लोज होने में लगभग डेढ़ मिनट बाकी है। डेढ़ मिनट में कुछ भी यहाँ पर हो सकता है, एक रिजेक्शन भी आ सकता है। हम क्या करेंगे, कुछ यहाँ पर कैंडल क्लोजिंग का यहाँ पर वेट करेंगे। अच्छी खासी बुलिश कैंडल है, ऊपर ही जाती जा रही है, ऊपर ही जाती जा रही है। अच्छा खासा हमको यहाँ पर इस कैंडल में टारगेट ले मिल सकता है। देखिए देखिए और एक मिनट बाकी है, कुछ यहाँ पर हम वेट करते थे कुछ और।
अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ है मार्केट में, अभी भी एक मिनट बाकी है। मैंने आपको कहा था कि मार्केट में यहाँ पर जो है ऊपर ही मार्केट जाने वाला है, क्योंकि जो ये नीचे वाला एरिया है पूरा बायर्स का यहाँ पर एरिया है। यहाँ पर कैंडल को हम क्लोज होने देते हैं, जब तक कि कैंडल यहाँ पर क्लोज नहीं हो जाती इसके ऊपर हम यहाँ पर एंट्री नहीं ले सकते। मैं आपको यहाँ पर एक जो हॉरिजॉन्टल लाइन जो है यहाँ पर मार्क करके आपको बताता हूँ। देखिए देखिए यही होता है एनालिसिस, यही होता है पेशेंस के साथ अपने ट्रेड को होल्ड करना, अपने ट्रेड को देखते रहना, अपने टारगेट को यहाँ पर जो है होल्ड करना। हमारा एंट्री प्लान यहाँ पे यहाँ पर हो चुका है, हम लेंगे एंट्री यहाँ पर। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, हमने यहाँ पर एक एंट्री ली है। यहाँ पर अच्छा खासा ब्रेकआउट होने के बाद, कैंडल सस्टेन होने के बाद हमने मार्केट में एंटर की है। हड़बड़ी में चलती गाड़ी में हमने यहाँ पर एंट्री नहीं ली। एक LOT है, मैं एक LOT से आपको बता रहा हूँ कि एक LOT से कैसे यहाँ पर ट्रेड करते हैं और एक LOT में आपका PROFIT कितना होना चाहिए और आपका स्टॉप LOSS कितना होना चाहिए, मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। चलिए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे हमने एंट्री कहाँ ली, हमने एंट्री ली इस कैंडल के लिए क्लोजिंग होने के बाद। इस कैंडल का जब क्लोजिंग हुआ तब हमने मार्केट में यहाँ पर एंट्री ली है और मार्केट ने इस लेवल को बार बार जो है एक रेजिस्टेंस की तरह जो है मार्केट को रिस्पेक्ट किया है और मार्केट ने अच्छी खासी बुलिश कैंडल में यहाँ पर जो है मार्केट में ब्रेकआउट दिया है। इस कैंडल में इस लेवल को जो है ब्रेकआउट दिया है इस कैंडल ने, बुलिश कैंडल ने अच्छे खासे बायर्स का जो है यहाँ पर अच्छा खासा मोमेंटम मुझे दिख रहा है। अभी हमारा स्टॉप LOSS क्या होगा? क्या हमारा स्टॉप LOSS ये होगा? नहीं, हमारा स्टॉप LOSS होगा ये लेवल, ये लेवल का हमारा स्टॉप LOSS होगा, क्योंकि जो है मार्केट में आपको एक स्विंग पकड़ना है, एक स्विंग, ये फेक ब्रेकआउट भी हो सकता है। आप याद रखिए ये फेक ब्रेकआउट भी यहाँ पर हो सकता है, कुछ यहाँ पर बुलिश कैंडल बन के फिर से जो है नीचे भी आ सकती है। लेकिन अच्छा खासा बायर्स का एरिया कहाँ है? अच्छा खासा बायर्स का एरिया है ये, क्योंकि यहाँ पर देखिए एक हैमर हुए, एक रिट्रेसमेंट हुआ, फिर से यहाँ से मार्केट ऊपर गया, फिर से एक रिट्रेसमेंट हुआ, फिर से एक हैमर जैसे यहाँ पर एक कैंडल बनी है, फिर से मार्केट जो है यहाँ पर जो ऊपर गया है। तो हमारा स्टॉप LOSS होगा इस कैंडल के नीचे। देखेंगे हमारा स्टॉप LOSS कितना है, हमारा PROFIT कितना है, देखेंगे। तो देखा दोस्तों हमारी पोजीशन यहाँ पर PROFIT में आ गई है। दोस्तों हमने अपने ट्रेड को होल्ड किया, अपने पोजीशन को यहाँ पर होल्ड किया है, अपने पेशेंस के साथ यहाँ पर जो अपना एंट्री का यहाँ पर वेट किया है, इसी का फल यहाँ पर हमें मिला है। हमने कोई यहाँ पर मार्केट में जो है हड़बड़ी में काम नहीं किया, पेशेंस के साथ हमने बैठा है, ट्रेड को एनालाइज किया है, अपने एंट्री का यहाँ पर वेट किया है। अभी जो है हमारी पोजीशन यहाँ पर जो है PROFIT में आते हुए हमें दिख रही है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ हमारा स्टॉप LOSS कितना है, हमारा PROFIT कितना है। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये है प्रीमियम का चार्ट। मैंने इंडेक्स के चार्ट पर अपना टारगेट नहीं लगाया, मैंने प्रीमियम के चार्ट पर अपना टारगेट लिया है, क्योंकि मैंने एंट्री ली थी प्रीमियम को, प्रीमियम के चार्ट को देख के। 170 पर मेरा एंट्री था, मेरा स्टॉप LOSS 160 का और मेरा टारगेट रहेगा 192 का। आपको जो है मार्केट में ऐसे ही काम करना होता है। आप अगर इंडेक्स में कुछ यहाँ पर जो है टारगेट लगाने जाओगे तो यहाँ पर आपका कुछ यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड जो है अच्छी तरीके से नहीं बैठेगा, थोड़ा प्रीमियम देके भी हो सकता है। आपको लगाना है प्रीमियम ऑप्शन चार्ट पर अपना टारगेट और स्टॉप LOSS.
तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, मैंने यहाँ पर और एक यहाँ पर एंट्री बना लिया है। मेरा जो एक lot का यहाँ पर जो एक टारगेट था, यहाँ पर पाँच पॉइंट से यहाँ पर मिस हो गया। और जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, ब्रेक इवन पे यहाँ पर मैंने निक-, मैं निकला हूँ। अभी मैंने ली है बैंक निफ्टी में यहाँ पर एंट्री और बैंक निफ्टी के लगभग छः LOT मैंने यहाँ पर उठाए। क्या मेरा एनालिसिस था, क्या मेरा यहाँ पर जो ट्रेड लेने का लॉजिक था, मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है मार्केट यहाँ पर जो है बार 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 जो है, आपको दिखाता हूँ, एक मिनट रुकिए। जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है मार्केट जो है बार बार इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर सपोर्ट करते हुए आगे की तरफ यहाँ पर जो है जा रहा था। जैसे कि मार्केट आज भी यहाँ पर जो है, ये देखिए आज भी यहाँ पर मार्केट ने दो बार यहाँ से जो है एक सपोर्ट लिया है मार्केट ने यहाँ पर दो बार। और मार्केट ने आज सुबह क्या किया, मार्केट ने आज सुबह इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर सपोर्ट करते हुए दो बार कम से कम इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट करते हुए मार्केट ने रिस्पेक्ट देते हुए यहाँ पर जो है रिजेक्शन लिया है। और यहाँ पर अच्छी खासी बुलिश कैंडल ने यहाँ पर जो है अच्छी खासी बुलिश कैंडल ने यहाँ पर जो है ब्रेकआउट दिया है। यह अच्छी खासी बुलिश कैंडल का ब्रेकआउट देखते हुए मैंने मार्केट में यहाँ पर जो है एंट्री ली है। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, मार्केट में मैंने यहाँ पर एंट्री ली है। कुछ अभी यहाँ पर हमें छोटा मोटा यहाँ पर जो है LOSS दिखा रहा है। अगर मार्केट फिर से जो है इसी रेंज में आकर फंसता है, इसी ट्रेंड लाइन के आकर मार्केट एक जो है एग्जिट देता है, तो फिर से जो है मार्केट में यहाँ पर जो है अपना स्टॉप लॉस सेट करके निकल जाऊंगा। और आज का जो भी अपना जो है ट्रेड यहाँ पर एग्जिट कर दूंगा, वो TRADING नहीं करूँगा, निकल जाऊँगा। क्योंकि जो है हमें पिछले दिन अच्छा खासा छः हज़ार रुपये का PROFIT हो चुका था। अभी देखेंगे आज क्या होता है। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, हमारा यहाँ पर जो है तो दोस्तों हमारा यहाँ पर जो है स्टॉप लॉस अभी हिट हो चुका है। इस बड़े से कैंडल ने हमारा यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट कर दिया है और मार्केट हमारा स्टॉप लॉस हिट करने के बाद एक साइलेंट मोड में यहाँ पर जा है, जा चुका है। कुछ यहाँ पर मूवमेंट नहीं है, स्टॉप लॉस हंटिंग मार्केट चालू है। अभी आगे का कुछ यहाँ पर मूवमेंट आएगा तो आएगा इस लेवल के ऊपर, इस लेवल के ऊपर कुछ यहाँ पर मूवमेंट आ सकता है। लेकिन हमारा जो है ओवर TRADING हमें नहीं करनी, हमें रूल्स फॉलो करने हैं, इसलिए मैंने अभी जो है TRADING बंद कर दी है। अभी मैं TRADING नहीं करूँगा। आज के दिन का टारगेट डन, LOSS डन।